नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करेंगे सेल्फ कंटेन बीए सेट के बारे में। सेल्फ कंटेन बीए सेट क्या होता है, कितने प्रकार का होता है। पिछली क्लासेज में हमने देखा कि बीए सेट क्या है और उसमें एटमॉस्फेरिक बीए सेट के बारे में हमने विस्तार से बात की, और आज हम करेंगे सेल्फ कंटेन बीए सेट के बारे में। तो चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो बीए सेट मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, पहला एटमॉस्फेरिक और दूसरा होता है सेल्फ कंटेन। एटमॉस्फेरिक के अंदर हमने स्टडी की कि जो सारा कंट्रोल होता है वो किसी अन्य व्यक्ति के पास होता था। फायरमैन रेस्क्यू कार्य को चला जाता था और ऑक्सीजन दूसरा जो व्यक्ति है वो सप्लाई देने का काम करता था। बहुत बार क्या देखने को मिला कि आपसी रंजिश के कारण ऑक्सीजन की सप्लाई कट कर दी जाती थी, जिससे रेस्क्यू फायरमैन की मृत्यु हो जाती। तो वो था एटमॉस्फेरिक ब्रीथिंग अपार्टस। फिर थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, विकास हुआ, फिर स्टार्ट हुआ सेल्फ कंटेन ब्रीथिंग अपार्टस। इसमें सारा जो कंट्रोल होता है रेस्क्यू फायरमैन के पास ही होगा। वो ऑक्सीजन को चाहे कम करे, अधिक करे या फिर बंद करे, वो खुद कर सकता है अच्छे तरीके से। जब भी रेस्क्यू कार्य को अंजाम देता है तो अपने पीठ के साथ में इसको लेकर के जाता है और फेस मास्क के माध्यम से सांस ग्रहण करता है। ये मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। पहला होगा क्लोज सर्किट और दूसरा होता है open circuit. Open circuit. Close circuit के अंदर एक चमड़े का थैला था जिसके अंदर वातावरण की अशुद्ध हवा भरी जाती थी।
फायरमैन उस थैले को पीठ के साथ में बांध करके जाता था और उसमें एक फेस मास्क के माध्यम से कनेक्ट करते थे और वो अपने मुंह पे लगा करके और उसके माध्यम से सांस ग्रहण करने का काम करता है। तो वो होता है क्लोज सर्किट। और ओपन सर्किट की अगर मैं बात करूं तो वर्तमान समय के अंदर जो B.A सेट यूज लिया जाता है, जिसके पीछे एक ऑक्सीजन का सिलेंडर होता है, बैक प्लेट होती है और एक फेस मास्क होता है, तो वो होगा ओपन सर्किट। तो पहले क्लोज सर्किट के बारे में देख लेते हैं क्या कुछ होता था इसमें, कि इस प्रकार का एक चमड़े का बैग होगा जो कि दो भागों में डिवाइड किया जाता था। इस प्रकार से ये कुछ उसका वो दिखाई देता है और ऊपर की तरफ यहां पे फेस मास्क के माध्यम से ये कनेक्ट होता था इस जगह, तो ये होगा फेस मास्क। ये पहला जो बैग है इसके अंदर वातावरण की अशुद्ध हवा भरी जाती थी, अशुद्ध हवा, इसके अंदर अशुद्ध हवा भर के और कुछ केमिकल्स डाले जाते थे इस अशुद्ध हवा को शुद्ध करने के लिए। तो जो केमिकल्स हैं वो डाले जाते थे कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड व कैल्शियम लारेंट के टुकड़े, लारेंट के टुकड़े। इस अशुद्ध हवा के अंदर इसके टुकड़े डाल दिए जाते थे, जो कि अशुद्ध हवा को अपनी तरफ अवशोषित करता था। कौन? कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम लारेंट के टुकड़े होते हैं वो। और अशुद्ध हवा को अपनी तरफ अवशोषित करने के पश्चात जो शुद्ध ऑक्सीजन जो बचती है वो इस दूसरे बैग के अंदर चली जाती थी। अब इस बैग के अंदर क्या होगी? शुद्ध ऑक्सीजन। अब ये जो शुद्ध ऑक्सीजन होती है इसका बैग फेस मास्क के माध्यम से कनेक्ट होता था। यहां पर एनआरवी लगी होगी, नॉन रिटर्न वाल दोनों में, और यहां से फायरमैन ऑक्सीजन ग्रहण करने का काम करता था और ऑक्सीजन ग्रहण करने के पश्चात जो CO2 gas थी वो इस दूसरे बैग में छोड़ता था। यहां से ग्रहण करेगा और इस बैग में छोड़ देगा, फिर दोबारा ये अशुद्ध हवा शुद्ध होगी और फिर ऑक्सीजन इस बैग में आएगी शुद्ध, और फिर दोबारा कंटिन्यू, इस प्रकार से सर्कल चलता रहता था। अब क्या हुआ कि बहुत बार फायरमैन किसी रेस्क्यू कार्य को अंजाम देने के लिए चले जाते थे और ये कैल्शियम क्लोराइड व कैल्शियम लारेंट के जो टुकड़े डाले इस बैग के अंदर अशुद्ध हवा को शुद्ध करने के लिए, वो आपस में क्रिया नहीं कर पाते और जब आपस में क्रिया नहीं करेंगे तो अशुद्ध हुआ हवा जो थी वो शुद्ध नहीं हो पाती। तो इस कारण से फायरमैन को सांस के लिए अशुद्ध हवा भी लेनी पड़ती थी। तो इस कारण से इसको भी फायर से हटा दिया, किसको? क्लोज सर्किट को। तो इस प्रकार से क्लोज जो सर्किट होता है सेल्फ कंटेन B.A सेट, वो काम करता था। फिर थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, विकास हुआ, तो ओपन सर्किट जो है उसका यूज होने लगा। ओपन सर्किट के अंदर इस B.A सेट को तीन भागों में विभाजित किया गया है, ऑक्सीजन सिलेंडर, बैक प्लेट और फेस मास्क। ऑक्सीजन जो सिलेंडर होता है बैक प्लेट के साथ में एक हार्नेस के माध्यम से अच्छे तरीके से हम उसको कस देते हैं और ऑक्सीजन सिलेंडर कनेक्टर वॉल के माध्यम से कनेक्ट हो जाता है। उसके साथ ही एक रेड्यूसर वाल होगा जो कि 300 बार के प्रेशर को, कितना 300 बार का जो प्रेशर होता है उसको 7 बार के प्रेशर में चेंज करने का काम करता है। फिर एक जो 7 बार का प्रेशर होता है वो लो प्रेशर पाइप के अंदर जाएगा और उसके अंदर एक एलसीडीआर लगा होता है। उस एलसीडीआर के साथ ही दूसरा रेड्यूसर वाल होगा, वो इस 7 बार के प्रेशर को कन्वर्ट करके 1.2 बार में चेंज कर देता है, जो कि फायरमैन के लिए सांस के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, पॉजिटिव माना जाता है। और वो LCDR lungs control demand regulator जो है वो फेस मास्क के साथ में कनेक्ट हो जाता था और इनहेल के माध्यम से सांस लेते थे और एक्सहेलेशन के माध्यम से हम सांस को छोड़ते थे।
उसके साथ ही फेस मास्क में विजन वाइजन ग्लास होता है, स्पीच डायफ्राम होता है, हेड हार्नेस होता है, ईयर हार्नेस होते हैं, जिसके माध्यम से हम अच्छे तरीके से उस फेस मास्क को बांध सकते हैं और उसी के द्वारा ओपन सर्किट B.A Set के माध्यम से फायरमैन रेस्क्यू कार्य करता था। तो ये होता है सेल्फ कंटेन ब्रीथिंग अपार्टस। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेंगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।